में शाज पुरानी यादों में नाखो कर वर्तमान में रहे, आपको बहुत से नए अफसर मिल रहे हैं जिनसे आपके जीवन में उन्नती होगी और अथ्यात्मिक रूप से आपकी उरिध्धी होगी, किसी की बात से यदि आप अब भी नाराज हैं तो उस व्यक्ति को माफ करन कि बजाए उसे समय के साथ संभालने का मौका दे, प्रोफेशन, काम में अपना फोकस बनाए रखे, व्यार्थ की गासित में ना पड़े नहीं तो आपको गलत समझा जा सकता है, लब, पुरानी बातों को याद कर आज दुख मनाने में अपना समय बर्बाद ना करे, जो ब पुराना रोग आज परिशान कर सकता है, व्रिशाज किसी भी बात में कालम डोल ना करे नहीं तो यह स्वभावाब के लिए भमिश्य में नुकसान दायक हो सकता है, आए हुए अवसर हाथ से निकल सकते हैं, आजमन और मस्तिश्क में एक नई उर्जाबनी रहेगी, इसे उचित दिशा में लगाए तो सफलता में लेगी, जो भी अपने जीवन में चाहते हैं उसके लिए उनिवर्स या ईश्वर को धन्यवादे और चमतकार देखे, आज आपको कई अवसर ऐसे मिल सकते हैं जिनसे जीवन में उन्नती हो सकती है, प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र म आज का दिन लाबदायक रहेगा, जिस्ते इंडर के लिए आप परेशान थे, वह आपको मिल सकता है, लब, पुरानी बातों को याद कर आज दुहक्ष मनाने में अपना समय बरबादना करें, जो बीत गया उसके लिए आप कुछ नहीं कर सकते, वर्तमान में जीने का प्रय आज का दिन उर्जा पूर्ण रहेगा, आज लोगों से मिलना जूलना लगा रहेगा जिस कारण कार्यक्षेत्र में और निजी जीवन में आगे के द्वार खुलेंगे, इन सब मेन अपनी जरूरतों की और ध्यान देना ना भूले, आप भी उतने ही मत्वपूर्ण है जित तक कि वह आपके और आपके अपनों के लिए हानिकारत ना हो, प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में नए प्रोजेक्ट मिलने के असार है, आपका प्रोफेशनल व्यवहार आपके काम के लिए अच्छा रहेगा और क्लाइन्ट इसकी सराना भी करेंगे, लब, सामाजित मेल जो कुछ कठी नाई हो सकती है, अपनी दिन चर्या को अच्छा बनाए रखे, इससे लाब होगा, करका आज का दिन मन में दूइधाय बनी रहे सकती है, किसी निर्णय को लेकर परिशान ना हो, उसके बारे में पूरी जानकारी मिलने तक का इंतजार करें, अपने मन की आवाज अवाश्य सुने, आज अपने मूड स्विंग पर नियंतरन रखे, आज भावनाओं की अथिकता रहेगी जिस कारण आज लिया हुआ निर्णय गलत भी हो सकता है, अपने गुस्से को शानता रखने का प्रयास करे, अपने आत्म विश्वास में आज कमी ना होने पे, प्रो का मिलेगा, विवहा संबंधित कोई निर्णय लेने से फ्ले पूरी तरह से जाच कर ले, पूरी जानकारी मिलने पर ही कोई निर्णय ले मेल्थ, स्वास्थे का ठ्यान रखे, नियमे त्यायाम से आपकी सेहत में बहुत सुधार होगा, अल्टरनेटिव हीलिंग जैसे रिक ही हल मिलेगा, आपका आज काम में फोकस बहुत अच्छा बना हुआ है, इसका उपयोग अपना काम करने में करें, अपने व्यापार या व्यवसाय के बारे में गंभी इर्ता से वेचार करें, मन से किसी भी प्रकार के भय को मिटा दे, आप जैसा चाहते हैं आपके जीवन म में आज मेनत करनी पड़ेगी तभी फल मिलेगा, नौकरी बदलने का अफसर मिल सकता है, जो आपके लिए अच्छा रहेगा, लग, प्रियाजनों के साथ आज थोड़ा समय अवाश्य बिताने का प्रयास करें, काम तो इतना मत्त्म ना दे की उनके लिए समय ना मिले को अपने दर्निक जीवन का हिस्सा बनाए, कन्या आज का दिन रचनात्मत हुर्जा की अधिक्ता रहेगी, इसे उच्छित दिशा प्रदान करेंगे तो लाब होगा, इसके साथ साथ आज यह भी आवश्यक है कि आप प्रयास करने के साथ प्रयास को फलित होने का भी मोका दे, धैर और सहयम से काम ले, धन लाब के योग है, किसी भी प्रकार की कमी नहीं है, केवल अपने व्यवहार में सहयम बनाए रखे, प्रोफेशन, अपना व्यापार या व्यवसाय आरंब करने के लिए आज का दिन अच्छा है, लब, प्रियाजनों के साथ आज अच्छा स प्रयास करते रहे, तुला आज किसी भी बात में कालम डोल ना करे नहीं, तो यह स्वभाव आपके लिए भम्यश्य में नुक्सान दायक हो सकता है, आए हुए अफसर हाथ से निकल सकते हैं, आजमन और मस्तिष्क में एक नई उर्जाबनी रहेगी, इसे उचित देशा में लगाए तो सफलता मिलेगी, प्रित जहता का भाव जीवन को और खुश हाल बनाता है, और मनो काम नाई भी पूरी करता है, प्रोफेशन, आज अपने काम में किसी भी प्रकार का टाल मटोल ना करें, नहीं तो यह आपको भारी पढ़ सकता है, धन लाब के योग बन रहे है लब, विवहा संबन्थी मसलों में निरणय लेने की जल्दबाजी ना करें लेकिन उन में टाल मटोल भी ना करें गेल्थ, व्या याम नियम अच्छे फल देगा, अपनी सिहत के साथ कोई लापरवाही ना करें व्रिष्चि का आज का दिन मिश्रित फलदाई रहेगा, परिस्थिती में यदि कोई परेशानी बनी हुई है तो वह जल्दी हल हो जाएगी, अपने मन में कोई नकार आत्मत भाव ना आने दे, काम में पूरा फोकस बनाए रखे, व्यावसाय के लिए आज का दिन बहुत लावकारी रहेगा, इसका पूरा फायदा उठाए, परिस्थिती में अपने आपको स्थिर बनाए रखे, प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में अपने आसपास के वातावरण की नकार आत्मत्ता के कारण निराशना हो, अपने प्रयास में कोई कमी ना होने दे, लब, प्रिया अजनों के साथ सहम भर अव्यभार रखे, प्रेमी के साथ अच्छा समय बिताने को मिलेगा, आज रिष्टों से संबंधित कोई मत्वपूर्ण निरने ना ले, उचित समय का इंतजार करें एल्थ, स्वास्थे सामान में रहेगा, अच्छी सेहत बनाए रखने के लिए प्रयास करने की आवश्यक्ता है, धनुआ आज का तिन कुछ अकस्मात बदलाव या घटनाव भरा हो सकता है, यदि किसी प्रकार का निरनय लेने की सोच रहे हैं तो यह उसके लिए उचित समय है, आपको अपने कमफर्ट जोन से बाहर कोई कदम उठाना पड़ेगा, शु प्लाकात होने के आसार है, जिनके साथ नए रिष्टों का आरंभ होगा, प्रोफेशन, यदि करियर लाइन बदलने का मौका मिल रहा है, तो उसे बिना सोचे विचार जाने ना दे, हो सकता है यह दिन आपके कार्यक्षेत्र में एक नई शुरुआत का गिन हो, लब, वार अजनों के साथ समय बिताने को मिलेगा, जिन रिष्टों में बहुत परेशानी आ रही है, उनसे आगे बढ़ जाने ही समझदारी है हिल्थ, स्वास्थे अच्छा रहेगा, सेहत में सुधार होगा, यदि किसी रोग से जूच रहे हैं तो जल्दी निजात मिलेगा मकर जीवन में अपने वर्दान को देखने का प्रयास करें, यदि कोई परेशानी बनी हुई है तो अपना धृष्टी को और बदलने का प्रयास करें, परेशानी अवसर में बदल जाएगी, परिस्थिती इतनी बुरी नहीं, जितना आपके भय के कारण आपको प्रतीत हो ही है अपने विचारों और सोच को सकारात्मत बनाए रखे पारिवारिक मेल जोल के लिए अच्छा केंड है प्रोफेशन कार्यक्षेत्र में व्यार्थ की चिंताएं ना करें काम अपनी गती से चल रहा है और समय से समाप्त हो जाएगा काम को इतना गंभीरता से ना लेकि वह से बोच बन जाए लब प्रियाजनों के साथ आज अच्छा समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टों में यदि घ्राई बढ़ाना चाहते हैं तो अपने आपको व्यक्त करें इल्थ स्वास्थे सामान्य रहेगा अपनी सेहत के लिए निरंतर प्रयास करते रहेंगे तो जल भी फल मिलेगा कुम्भ जरूरी नहीं जो प्ले हुआ हुआ ही भमिश्य में भी हो मन से इस भय को हटा दे आप अपने जीवन में बहुत कुछ करने की सोच रहे हैं बहुत बड़ी योजनाए हैं किन्तु उन्हें साकार करने के लिए प्रयास और फोकस में कुछ कमी है इसे पूरा कर लेंगे तो सफलता अवाश्य मिलेगी किसी और पर अपनी योजनाओं के लिए निर्भर ना करें प्रोफेशन कार्यक्षेत्र में अपनी ब्यानत और फोकस में कोई कमी नहोंने दे अपने सपनों को साकार करने के लिए प्रयाटिकल होने की आवाश्यक्ता है स्वास्थे का थ्यान रखे यदि किसी रोग से पीड़ित हैं तो इससे निजात पाने के लिए प्रयास करने पड़ेंगे मीन आज का तिन मिश्रित फल्दाई रहेगा फिर भी आपके सकारात्मक दृष्टी को उर्ण के कारण आप हर परिस्थिती को अनुकूल करने में सफल होंगे आजम्भपूर्ण निर्णय लेने के लिए अच्छा पिन है कोई मत्वपूर्ण बील आपके हट में हो सकती है काम में कोई लापरवाही ना करे नहीं तो आर्थिक रूप से हानी होने की भी संभावना है अपने जीवन में संतुलन बनाने का प्रयास करें सच बोलने से ना कत्राएं प्रोफेशन कार्यक शेत्र में बास से स्योग मिलेगा आपकी कार्यक उशलता के लिए आपकी सराना होगी अपने सोच विचार सकारात्मत बनाएं रखें लग प्रयाजनों के साथ अच्छा समय बिताने को मिलेगा रिष्टेदारों की बातों में आकर अपने परिवार में कोई कड़वाहत न आने दे मेल्थ स्वास्थे अच्छा रहेगा और आपका साथ देगा अच्छी सेहत के लिए की गई मेहनत फल देगी